हेलो एवरीवन तो आज मैं आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ Bakra Eid special कच्चे कीमे और chane ki daal के कबाब, जिसे हम बनाएँगे बिना ऑयल के। बहुत ज़्यादा हेल्दी और बहुत ज़्यादा चटाकेदार बनकर रेडी होता है। तो इस Bakra Eid तो ये बनाना बनता है क्योंकि बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है और बिना ऑयल के भी है। तो अगर आपको मेरी recipes पसंद आती है तो प्लीज़ से मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। एक लाइक ज़रूर कीजिए, आपके एक लाइक से मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है। तो सबसे पहले हम हाफ़ के जी कीमा लेंगे। तो यहाँ पर हमने मटन कीमा लिया, इसे अच्छे तरीके से वॉश कर लिया। वॉश करने के बाद में जो है तो इसे निथार कर हमने रख दिया। अब इसका एक चटाकेदार मसाला बनाएँगे। उसके लिए हम एक मिक्सी का जार लेंगे। वन टीस्पून जो है तो लाल मिर्च लेंगे, हाफ़ टी स्पून अजवाइन लेंगे, वन टीस्पून ज़ीरा लेंगे, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर लेंगे और हाफ़ टी स्पून जो है तो नमक लेंगे और हाफ़ टी स्पून हल्दी लेंगे। इसे अच्छी तरीके से मिक्सी में पहले ग्राइंड कर लेंगे। फिर एक जो है तो कटोरी में इसे निकाल लेंगे। वन टीस्पून से one table spoon chilli flakes डालेंगे। वन टेबल स्पून जो है तो कूटा हुआ धनिया डालेंगे। वन टीस्पून जो है तो ब्लैक पेपर डालेंगे, उसे भी हमने कूट करके लिया है। तो धनिया को हमने ऐसा कूटना है कि एकदम मोटा मोटा रखना है। तो ये जो कबाब का मसाला है बढ़िया तरीके से रेडी हो चुका है। अब जो हमने कीमे को निथार कर रखा था ना, उसमें ये कबाब का मसाला डाल देंगे। तो मीडियम साइज़ के अनियन लेंगे, इसे कद्दूकस कर लेंगे। कद्दूकस करने के बाद हाथों से अच्छे तरीके से निथार लेंगे ताकि अनियन का पूरा वाटर निकल जाए। अब ये वन टीस्पून जो है तो कद्दूकस किया और लहसुन और अदरक का पेस्ट लेंगे। तीन से चार हरी मिर्च को हमने जो है तो ग्राइंडर से ग्राइंड किया है या फिर आप चॉपर से चॉप कर सकते हैं। यहाँ पर खूब सारा धनिया लिया, इसे भी हमने चॉपर में चॉप किया, वो डाल दिया है। सारी चीज़ें जितने भी वेजेस लेना है इसे चॉपर में चॉप करना है या तो फिर मिक्सी में चॉप करना है और इसका पहले पानी निकाल लेना है और फिर इसमें सारी चीज़ें डालना है, क्योंकि इसमें हमें पानी बिल्कुल भी नहीं चाहिए। और फिर इसे अच्छी तरीके से जो है तो हम मिक्स करेंगे और नमक भी डालेंगे। नमक डालने के बाद बढ़िया तरीके से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर हमारा जो कीमा है बढ़िया तरीके से रेडी हो चुका है। बस इसी टाइम हमें कबाब बनाना है, लेकिन इसमें कुछ प्रोसेस और भी बाकी है। तो अब यहाँ पर हमारे कीमे को हमने साइड में रखा पाँच मिनट। यहाँ पे हम सौ ग्राम जो है तो चना दाल लिया, हमने बॉयल चना दाल लिया है और इसमें बिल्कुल पानी नहीं होना चाहिए। अच्छी तरीके से निथार कर लेना है और अच्छी तरीके से जो है तो बॉयल की हुई हुई हाथ में लेकर देखना कितनी अच्छी हमें जो है तो बॉयल की हुई कि हाथ में लेते ही जो है तो पेस्ट बन रहा है इसका। यहाँ पर हम मेथी लेंगे वन कप, ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास मेथी पत्ता हो तो ले सकते हो, वरना स्किप भी कर सकते हैं, या फिर कसूरी मेथी वन टेबल स्पून ले सकते हैं। और इन सारी चीज़ों को जो है तो अच्छी तरीके से पहले हाथों से मिक्स कर लेंगे ताकि जो मेथी पत्ता है ये भी बढ़िया तरीके से मिक्स हो जाए। अब यहाँ पर हमारा जो सेकंड स्टेप ये है कि हमें इसे एक तो मिक्सी में पीसना है या तो फिर फूड प्रोसेसर अगर आपके पास में हो तो आप उसमें भी इसे पीस सकते हैं। तो अगर मिक्सी हो तो मिक्सी में बहुत ही अच्छी तरीके से सारी चीज़ें पीसे जाएंगी। अब हमने तो फ्रूट प्रोसेसर में ही इसे अच्छी तरीके से इसका बारीक फाइन पेस्ट बना लिया।
इस तरीके से एकदम फाइन पेस्ट बनाना है और हमारा जो कबाब का बैटर है रेडी। अब इसे आप किसी शेप का भी बनाकर रेडी कर सकते हैं। तो इससे पहले हमें हाथ को वाटर लगा लेना है ताकि हम कबाब को शेप दे सकें, लेकिन आज हम टिक्की के शेप में ही कबाब बनाएंगे। बाकी आपको अगर सिलेंडर शेप में बनाना है या बाउल शेप में बनाना है तो आप बना सकते हो। तो यहाँ पर हम एक एक करके टिक्की के शेप में कबाब बना लेंगे। यहाँ पर हमारे सारे कबाब हमने बनाकर रेडी कर लिए। अब इसे आप स्टोर भी कर सकते हो क्योंकि इसमें बिल्कुल भी वाटर नहीं है। अब हम एक पैन लेंगे, चाहे नॉन स्टिक का हो चाहे आयरन का हो, जो भी पैन हो आपके पास, उसमें हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे। आप बिना ऑयल के बनाना चाहते हो तो आप नॉन स्टिक के पैन में बना सकते हो। हमने आयरन का पैन लिया, उसमें वन टीस्पून ऑयल डाला और फिर ये जो कबाब है ये डालेंगे और इसे अच्छी तरीके से है तो सेक लेंगे, क्योंकि हमने सारी चीज़ें अच्छी तरीके से जो है तो पका कर डाली है और पीस कर डाली है तो बहुत ही जल्दी ये फ्राई हो जाते हैं। तो दो से तीन मिनट में इसे हम पलट लेंगे और पलटने के बाद में स्पैचुला से कबाब को जो है तो प्रेस करते हुए चपटा कर लेंगे ताकि जो है तो ये अच्छी तरीके से अंदर तक के पक जाए, क्योंकि कबाब कीमे की वजह से फूल जाते हैं और अगर हम प्रेस कर दें तो बढ़िया तरीके से पक जाते हैं। तो इस तरीके से हम पकाना है। अगर आप इसमें बटर वगैरह भी इस्तेमाल कर सकते हो अगर आपको इस तरीके के बनाना हो तो। तो यहाँ पर लगभग 10 से 12 मिनट हो चुके हैं। हमने स्लो फ्लेम पर बहुत ही अच्छे तरीके से जो है तो कबाब की जो टिक्की है ये बनाकर रेडी कर लिए। फिर इसे हम पलट देंगे और इसे अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन होने देंगे, क्योंकि कच्चे कीमे के हमने बनाए ना। अब ऊपर से हम क्या करेंगे, सारे अच्छी तरीके से पक चुके हैं, लेकिन वन टीस्पून फिर से ऑयल डालेंगे ताकि अगर ये थोड़े से भी कच्चे रह जाए तो अच्छे तरीके से पक जाए। यहाँ पर फिर से पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम कबाब को निकाल लेंगे। तो इस तरीके से हम सारे कबाब को निकाल लेंगे और सेकंड स्टेप भी इसी तरीके से बना लेंगे। तो यहाँ पर हमारे सारे कच्चे कीमे के और चना दाल के कबाब रेडी है। तो देखिए गाइस कितने अच्छे और बिना ऑयल के बनकर रेडी हुए। आई होप गाइस आपको ये रेसिपी पसंद आई हो। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। साइड में जो बेल बटन आता है उसको ऑल पर क्लिक कर देना। अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।